गरीबों को शासंग की उजनाओं का लाब देना थो दूर निशुल के प्रमाड पत्रों के लिए भी शुल के लिया जा रहा है मामला है धामनोड नगर के शास्की अस्पताल का जहां निशुल की जन्म प्रमाड पत्र बनाने के लिए गरीब व्यक्ती से चार सो रुपए ले लिए गए पेडित ने मीडिया को अपनी फीडा बताती हुए का कि अस्पताल में पुराने बने हुए तीन जन्म प्रमाड पत्रों को डिजिटल प्रमाड पत्र बनवाने के लिए नगर के शास्की अस्पताल पहुचा था जहां प्रभारी मनीस वासकले द्वारा डिजिटल प्रमाण पत्र बना दिये गए किन्तु नस्दीक में बैठे अधिकारी अखिलेश मालविये द्वारा तीन प्रमाण पत्र के लिए 400 रुपे का शुल्क लिया गया जब उन्होंने कुछ मित्रों से पैसों के बारे में चर्चा की तो उन्होंने बताया कि ये निशुल्क है किसी प्रकार का कोई भी एफिडेवेट इसकार के लिए नहीं लगता मैंने तत्काल मीडिया को जानकारी देते हुए अपने साथ हुई ठगी की बात बताई इस संबन में जब मीडिया ने अधिकारी से पैसे लेने की बात पूछी तो पहले तो उन्होंने पैसे लेना कबूला बाद में वाद पैसे लेने की बात से मुकर गए और उनकी दादागिरी इतनी दिखी कि उन्होंने प्रभारी को वर्जन देने से भी मना कर दिया खास बात यह है कि अधिकारी कई वर्षों से नगर के शास्की अस्पताल में जमे हुए हैं ऐसे में छोटा कर्मचारी उनसे बाहर होकर कारे नहीं कर सकता कहीं न कहीं अस्पताल प्रशासन में जिन्मेदार सभी लोग हैं इनके खिलाब कड़ी कारवाई होनी चाहिए ऐसी युवक ने मांग करते हुए गरीबों के हित में ब्रह्म राजकुशल को आवेदन सोपा है यह नहीं पुराने वाले जमा करके दिए मुझे नये बनाके द है कि दिने कर आप नहींसे पताख़ा यह उन्हों कोई लगता नहीं है तो फिरिया में मेडिया प्रेश्कु बापा इसमें मीडिया के दौरा जालों किया रहा था कि लगवाव देड़े दो वजे से वीच्छ पर जलब रवान पत्रियों की निसों के बनाए या था उसके किसी करब चारे ने पैसे लिए हैं तो कि कारवाई के लिए आप परश्ट प्रेश्कु गुजरागाँ